Good morning student, here I am Kamal, so third class, आज से हम maths true video पढ़ेंगे, बहुत interesting होगा, बस आप साथ साथ में सिखते जाना, ठीके, आपको first chapter जो है, वो है numbers, numbers पता है न क्या होती है, numbers अगर आप जो counting करते हो, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, इनको desserts हैं ये, इनको हम क्या मोल देते हैं, ये क्या है numbers, इसको आप words में भी लिखते हो, जैसे आप numbers name लिखते हो, लिखते हो ना, तो ये हम स्टार्ट करेंगे, इसकी first activity, first activity, page number कहां पे है, 6 पे, अभी आपने सब कुछ अपनी book पे ही करना है, ठीक है, सबसे पहले है question number first, fill in the blanks, and question number two है, complete the table, सबसे पहला question है, the largest two dessert number, and second question है, the smallest three dessert number, अब आपको ये पता हो ना, चाहिए ना, कि smallest number कौन से होते हैं, और greatest number, वैसे तो आपको पता है, largest means बड़ा, और smallest means छोटा, लेकिन desserts में हमने सीखना है ना, क्योंकि अगर आपसे पूछने, two dessert largest number जा, तो आपको number given हो, फिर तो आप बता दोगे, कि yes, ये वाला बड़ा है, ये वाला छोटा है, लेकिन आपको नहीं पता ना, तो हम सीखेंगे, सबसे पहले question की requirement है, the largest two dessert number, और question number second की है, smallest three dessert number, okay, सबसे पहले है, one dessert number कौन से होते है, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ये क्यों होगे आपके one dessert number, क्योंकि सभी single है न, एक-एक है, जो एक होता है, वो one dessert number हो गया, जब ये ten बना, तो ये क्या होगे, two dessert number, क्योंकि one और zero, किसमें आते हैं, two dessert number में, और इसमें सबसे बढ़ा कौन सा होगा, 99, क्योंकि जब वो hundred बन जाएगा, वो तो three dessert number बन जाएगा, ऐसे ही, इसमें कौन सा सबसे बढ़ा हो जाएगा, 999, और four dessert में क्या होगा, thousand, और ten thousand, और इधर क्या हो जाएगा, 99,999, अब आपको पता चलाना, अगर आपसे मैं पूछूँ कि one dessert में सबसे चोटा और बड़ा कौन सा dessert है, अब आप बता सोगोगे कि चोटा कौन सा है one, और बड़ा कौन सा है nine, सो ऐसे ही है largest two dessert number, two dessert number में से, उन्हेंने पूछा है largest कौन सा ह अब आप मुझे बताओ largest कौन सा है one या 99, largest कौन सा हुआ, 99, सो इधर answer में क्या आएगा, 99, और question number third में है, the smallest three dessert number, मैंने आपको बताया, उपर वाले क्या है smallest, और नीचे वाले क्या है, largest, अब smallest three dessert number कौन सा हुआ, 100, सो इधर क्या आएगा, 100, ओकी, next question number two part में है, numbers हैं, और number name given है, कई बार आपको numbers दिये गए होंगे, तो आपने numbers name में लिखना होगा, और कई बार आपको number name given होगे, तो आपने numbers में लिखना होगा, जैसे आपका question number two है, वो आपको numbers में लिखना है, first क्या है, 458, सबसे पहले आप उपर लिख लिए लिजिए, ones, tens, 100, अब आपने इसक names में लिखना है, numbers name में, वो कैसे लिखोगे आप, यह क्या होगा, four, उपर क्या है 100, और यह क्या होगा, 58, so 458, second क्या है, अब आपको numbers name given है, वो क्या है, 271, वो कैसे लिखोगे, चाहो तो आप उपर लिख लो, ones, tens, 100, तो फिर आपको लिखोगे, 271, 271 होगे, next आपका है, 145, कैसे लिखोगे, इसको क्या लिखती हूँ, 100, this is 45, तो this is 45, ठीक है, next, fourth है, 799, इसको again, वो इस बैसे ही लिखना है, 7, क्या हो गया, 100, next क्या हो गया, 99, 799, और एक बात का ध्यान रतना है, कि 90 में, N, I, N, E होता है, कई बार आप E नहीं डालते, तो आपके marks deduct हो जाती है, ठीक है, तो E यहाँ पे जरू डालना है, next है, 304, वो कैसे लिखोगे, 304, उपर लिखना हो, one, tens, 100, तो हर बार लिख सकते हो, ठीक है, next है, 590, so again, 590, 90 में E डालना, नहीं बूलना, ठीक है, यह आप का है, question number first, और question number second, यह आपने pencil के साथ, neat and clean करना है, और question number third, और question number four में आपको समझाने लगी हूँ, लेकिन यह आपका homework है, यह आप खुद करोगे, question number third है, circle the smallest and circle the largest number, आपको पता है, smallest क्या होता है, जो छोटा होता है, ठीक है, और largest क्या होता है, जो बड़ा होता है, उन् circle ही करोगे, किसी ने technique करना, जो requirement हो question की, आपने वैसा ही करना है, ठीक है, यहाँ पे circle है, तो अब आप question number a को देखोगे, और उसमें बताओगे कि कौन सा बड़ाय जैसे है, 312, 516 and 789, इन्वे से जो भी छोटा होगा, आप उसको क्या करोगे, circle, okay, question number third and question number four आपका homework है, वो करोगे, कल हम next day start करेंगे, okay, thank you so much and see you tomorrow.